हलो दोस्तो वेलकम टू स्टड़ी उनिवर्स मद्धिप्रदेश की नंबर वन चैनल फॉर डेली करंट अफिर के इस वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तो आज है आट जून दो जारुनीस और यह हमारी 168 भी क्लास है इन इन नोट कर लें क्यूंकि यह आपके एक्जाम में पूछे जाती है साती कॉस्टेंस रिलेटिड इम्पोटन फैक्टी भी हम आपको बताते हैं तो वह भी आपको याद रखने हैं दोस्तो अगर आपको MPG के और current affairs related कोई भी problem जाती है तो आप हमें comment box में बताएं हम आपके answer जरू करेंगे दोस्तो last 2-3 दिन से current affair का एक भी वीडियो नहीं डाला है तो दोस्तो आज से आपको regular current affair का एक वीडियो आपके पास पहुंच जाएगा question number first मद्यप्रदेश के किस शहर को संगीत नगरी के नाम से जाना जाता है जिसका सई option है मईहर मद्यप्रदेश के मईहर शहर को संगीत नगरी के नाम से जाना जाता है दोस्तों इसके अलावा मैहर में कुछ important fact हैं आपको वो भी बता दे तो मैहर में माशारदा का प्रिसिद्ध मंदिर है जो पूरे भारत में प्रिसिद्ध है इसके अलावा अलाउद्दीन खां की संगीत academy और अलाउद्दीन खां का जन्म इस्थल यह भी मैहर में है तो इतना आपको मैहर के बारे में याद रखना है Next question 2011 की जन्गर्णा मत्यपरदेश की कौन सी जन्गर्णा थी? तो इसका सई option है चटवी भारत की 15 जन्गर्णा थी और स्वतंत्र भारत की 7 जन्गर्णा थी और वहीं अगर बात करें मत्यप्रदेश की तो यह मत्यप्रदेश की छटवी जनगर्ना थी अब दोस्तों आपको बता दें पहली बात जो जनगर्ना हुई थी वह 1872 यानि 1872 में लॉड मेयो की कारिकाल में प्यारंब की गई थी दोस्तों एक और डिफरेंट क्वेशन बनता है वो यह है 1981 यानि 1981 में लॉड रिपन की कारिकाल में जब से लगातार जो है जनगर्ना भारत में की जाती है तो लगातार कारिकाल भाले थे लॉड रिपन 1881 से जो शुरू ही थी वो अब तक प्रती दश बर्श में जनगर्ना की जाती है किस राष्टी उद्यान को हलो घाटी और बंजर घाटी इस्थित है जिसका सही option है काना किसली उद्यान काना किसली उद्यान में हलो घाटी और बंजर घाटी इस्थित है दोस्तों आपको बता दें काना किसली राश्टिय उद्यान या मध्यप्रदेश का परत्थम राश्टिय उद्यान है आपको इसके बारे में एक पॉइंट जरूर याद रखना है इसकी स्थापना 1974 में की गई ती यानि 1974 में और इसे मंडला जिले में इस्थापित किया गया है तो आपको याद रखना है हलो भाटी और बंजर गाटी काना किसली रास्टी उद्ध्यान में मौजूद है next question हाली में RBI ने रैपो रेट में कितनी कमी की है जिसका सही ओफ्षन है 0.2 परतिशत हाली में 0.2 परतिशत की कमी रैपो रेट में RBI बैंक द्वारा की गई है दोस्तो ये वर्ड दिया है रैपो रेट इसके बारी में आपको बता दे तो यह दर एक प्रकार की दर है और ये दर RBI छोटी समय अबदी के लिए बैंकों को रिन देता है दोस्तो आपको बता दे अगर रैपो रेट बाजारों में बढ़ती है तो ब्याज दरों में भी ब्रद्धी होती है और अगर रैपो रेट कम होती है तो ब्याज दरों में कमी होती है जो हाली में 0.2 परतिशत की कमी RBI ने की है अब दोस्तो बात आईए RBI की तो आपको इसके बारे में बता रहे RBI का Full Farm Reserve Bank of India होता है इसकी स्थापना 1 April 1935 में की गई थी RBI का Headquarter मुंबई में है और Governor है शक्ति कांत दास तो दोस्तो इतना आपको RBI की बारे में याद रखना है Next Question हाली में Cricket World Cup The Indian Challenge नामक पुस्तक किसने लिखी है जिसका स्य Option है आसी स्रे हाली में आसी स्रे ने यह Cricket World Cup The Indian Challenge नामक पुस्तक लिखी है आसी स्रे द्वारा यह पुस्तक भारतिय द्रेस्टी कोंड से Cricket विश्व कप के इतिहास पर लिखी गई है दोस्तो इस पुस्तक में 1975 से 2015 तक के विश्यो कप का वर्णन किया गया है तो आपको ये बहुत important question है Cricket World Cup The Indian Challenge Book आसी सरी द्वारा लिखी गई है Next question हाली में किस राज्ज में खड़क प्रहार 2019 का आयोजन किया गया है जिसका से यॉप्षन है पंजब हाली में पंजब राज्ज में खड़क प्रहार 2019 युद्ध अभ्यास का आयोजन किया गया है दोस्तो हाली में पंजब में भारती बायु सेना ने सकता इस मई से 4 जून के बीच खड़क प्रहार नमक प्रिसिक्षन अभ्यास का आयोजन किया था जो हाली में समाप्त हुआ है दोस्तो अब बात आईए पंजाब की तो आपको पंजाब की बारी में बता दें दोस्तो मैप में ये जगा है पंजाब को दरसाती है पंजाब की स्थापना 15 अगस्त 1947 में की गई थी गौवर्णर है बीपी से बाडनौर पंजाब की मुख्यमंत्री है कैप्टन अर्मिंदर से है और पंजाब की राज्तानी है चंडीगर तो दोस्तो इतना आपको पंजाब की बारे में याद रखना है नेक्स्ट क्वेशन हाली में रिपोर्ट की अनुशा 13,045 है जो एक बर्ष की संख्या है दोस्तो हाली में 200 परियावर्ण दिवस पर सेंटर फोर साइंस एंड एन्वार्मेंट की भारत की परियावर्ण रिपोर्ट 2019 चारी की गई है जिसमें यह खुलासा हुआ है मध्यप्रदेश में दूसे थवा से मरने वालों की संख्या प्रतिवर्ष 13,045 पहुँच गई है दोस्तो मध्यप्रदेश में प्रदूशन का सबसे बड़ा कारण है 32% सहरी कर्चले का कलेक्शन वा प्रोसेसिंग ठीक ढंग से नहीं हो पा रही है जिसके कारण यह प्रदेश में मौतें हुई हैं इतनी दोस्तो नेक्स्ट कॉशन पर चलते हैं हाली में किसे ग्यानपीट पुरुशकार से नवाजा जाएगा जिसका सई ओफ्षन है अमिताब घोस हाली में अमिताब घोस को भारतिये ग्यानपीट पुरुशकार से नवाजा जाएगा दोस्तो अमिताब घोस को 54 ग्यानपीट पुरुशकार 12 जुन को दिल्ली में पश्य मंगाल की पूर्व रजबा गोपाल कृष्ण गांधी प्रदान करेंगे दोस्तो पुरुशकार में लेखा कें जिने यह पुरुशकार दिया गया है तो इतना आपको इस पुरुशकार और अमिताब घोस की बारी में याद रखना है Next question हाली में किस मंदर को शुद्धता का टेग भोग के लिए दिया गया है जिसका स्योप्षन है महाकालेश्वर मंदर हाली में महाकालेश्वर मंदर उज्ञेन को शुद्धता का टेग भोग के लिए दिया गया है दोस्तो महाकालेश्वर मंदर के प्रिसाद पैकटों को अब अधिकारिक रूप से भोग का टेग लगेगा केंदर सरकार के खाद्य, सुरक्षा और मानक प्रादीकरण यानि FSSAI ने मंदर समीती द्वारा बनाए जाने वाले प्रिसाद को यह सर्टिफिकेट जारी किया है दोस्तो FSSAI ने धार्मिक इस्थनों पर मिलने वाले प्रिसाद वा भोजन सामगरी की गुणवत्ता का मानक तै करने के लिए भोग टेक देने की शुरुआत की है इसकी तहत प्रदेश में महाकाल मंदर में बनने वाले लड़ू प्रिशाद भोजन की गुणवत्ता और बनाने की प्रिकिया की जाच की गई है इसकी बाद यह टेक महाकालेश्वर मंदिर को दिया गया है Next question हाली में किसी पंचायत राज आयक्त बनाया गया है जिसका से योप्षन है संदी प्यादव हाली में संदी प्यादव को पंचायत राज आयक्त बनाया गया है दोस्तों ये उर्मिला शुकला की जगह लेंगे यानि संदी प्यादव उर्मला शुकला की जगह लेंगे संदी प्यादव से पहले उर्मला शुकला पंचाय तिराज आयक्त थी लेकिन अब संदी प्यादव को बनाया गया है next question हाली में किसे बुर्हानपुर का कलेक्टर बनाया गया है नेक्स्ट कोश्चन जल विद्यूत उत्पादन में मद्यप्रदेश का देश में कौन सा इस्थान है जिसका सई उप्षन है दूसरा जल विद्यूत उत्पादन में मद्यप्रदेश का देश में दूसरा इस्थान है दोस्तो इस जल विद्यूत उत्पादन में पहला इस्थ को है वहीं दूबसरा इस्थानमध्यप्रदेश को प्राप्त है दोस्तोर आको जल विद्योथ उत्पादन के बारे में बता दें तो मद्य-प्रदेश का पहला जल विद्योध केंद्र चम्मल नदी पर आविवस्तित गांधी सागर विद्यूत केंदर की इस्थाबना 1960 में मंदसौर में की गई थी तो ये पहला जल विद्यूत ग्रह था जहां से मद्यप्रदीश में पहली बार जल से विद्यूत बनाई गई थी यह चंबल नदीपर 1960 में मंदसौर में बनाया गया था वह यहाद दोस्तों बात करें मद्धपरदेश में सर्वतम विद्धुत उत्पादन कब किया गया था तो यह दोस्तों 1905 में शुरू हुआ था 1905 में पहली बार मद्यप्रदेश में सर्व परतम विद्युत का उत्पादन किया गया था दोस्तो अब बात करते हैं कल के question की तो previous day का question था चंबल संभाग का commissioner किसी बनाया गया है तो इसका सही option था रानू वेनू तिवारी को चंबल संभाग का commissioner बनाया गया है दोस्तो बात करते हैं question of the day की तो आज का question है मद्यप्रदेश सरकार अनाथों और बुजर्बों के लिए किन शहरों में composite भवन बनाएगी तो इसका answer आप हमें comment box में दे हम आपके answer का wait करेंगे तो दोस्तो आप मारे चैनल study universe को subscribe कीजिए वीडियो को like कीजिए और दोस्तो इन convenience के लिए माफी चाहता हूँ आज से परड़े आपको सुभाए 8 से 9 वजे की बीच परड़े current affair का वीडियो मिल जाएगा तो आप मारे चैनल study universe को जाद से जाद सब्सक्राइब कीजिए और दीरे दीरे दोस्तो जैसे ही exam नजदी का रहे हैं तो कुछ MPGK की question भी add करेंगे और अलग से हम एक MPGK का वीडियो लेकर आएंगे हपते में तो आज के लिए बसतना ही नमसकार have a nice day और दोस्तों परियावण को देखते हुए आप कम सी कम हपती में दू बिड़ अवस्ते लगाएं तो आज के लिए बसतना ही नमसकार have a nice day